नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका PCS Saarthi में। आप हैं मेरे साथ, मेरा नाम है सुमित। और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मुद्दा जो है आजकल चल रहा है वो ये कि बिहार के अंदर आपने देखा होगा दोस्तों, एक बहुत ही दुखद घटना हुई जिसके अंदर 38 लोगों ने अपनी जान गंवाई। किस वजह से? आप जानते हैं कि अवैध शराब जो बिहार में चल रही थी, बन रही थी, उसकी वजह से 38 लोगों को यहाँ पर अपनी जान गंवानी पड़ी है। तो पूरा मुद्दा जो है उसको हम ऑलरेडी समझ चुके हैं, लेकिन अब यहाँ पर देखेंगे कि भाई ये जो शराब है, अवैध शराब बनती क्यों है आखिर? कुछ राज्यों में शराब आपको दिखेगा कि बैन है, कुछ राज्यों में नहीं है। ऐसा क्यों है? इंडिया जबकि एक पूरा एक देश है, एक कॉन्स्टिट्यूशन से चलता है, लेकिन कुछ राज्यों में आपको दिखेगा कि भाई शराब बैन है, कहीं पर पार्शियली बैन है। आखिर ये पूरा मामला क्या है, हम ये आज इस न्यूज़ में समझेंगे। ठीक है, तो शुरुआत करते हैं इस पूरे मुद्दे की और पूरी न्यूज़ को समझते हैं। दोस्तों उससे पहले देखते हैं कि गांधी जी आखिर शराब के मामले में क्या कहते हैं। गांधी जी के क्या विचार थे? गांधी जी जो है शराब को अच्छा नहीं मानते थे। उनका जो कारण था वो ये था कि वो उनका मानना था कि जो शराब है वो व्यक्ति को इनकेपेबल कर देती है, यानी कि इंसान को निष्क्रिय कर देती है किसी भी काम को करने के लिए। और शराब के नशे में इंसान ये भी भूल जाता है कि वो आखिर कौन है, जिससे अंत में उस इंसान का विनाश होता है और पूरी सोसाइटी को भी ये नुकसान पहुंचाता है। और इसी तरह से जैसे गांधी जी का हमने विचार जाना, तो जानते हैं कॉन्स्टिट्यूशन आखिर क्या बात करता है जहां तक शराब की बात है। तो आप जानते हैं जो directive principle of state policy है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में, जिसके अंदर एक गांधीयन आपको प्रोविजन मिलेगा डीपीएसपी का, वो ये है कि वो कहता है कि state shall endeavour to prohibit the consumption of liquor, यानी कि शराब को बैन करने के लिए, उसको प्रोहिबिट करने के लिए जो स्टेट है वो प्रयास करेगा। यहाँ पर देखने वाली बात यह है दोस्तों कि कॉन्स्टिट्यूशन खुद में शराब को बैन नहीं करता है, वो कहता है कि स्टेट ऐसे कदम उठाएगा, ऐसे प्रयास करेगा जिससे शराब को बैन किया जा सके, उसको रेगुलेट किया जा सके और सिर्फ मेडिसिनल पर्पस के लिए उसका इस्तेमाल किया जा सके। ऐसी बात कॉन्स्टिट्यूशन करता है। और फिर ये सवाल उठता है कि भाई अलग अलग स्टेट्स जो हैं उनमें अलग अलग कानून क्यों है शराब को लेकर? कहीं पर आपको शराब जो है उसके ऊपर टैक्स अलग अलग दिखेंगे, उसके अलावा आपको कहीं पर शराब पर पाबंदी दिखेगी, कहीं पर शराब जो है अलाउड है, कहीं पर पार्शियली अलाउड है। ऐसा क्यों होता है दोस्तों? हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर एक प्रोविजन है आर्टिकल 246, जिसके अंडर ये बताया जाता है कि जो हमारा सेवेंथ शेड्यूल है, जो शेड्यूल सेवेंथ है, वो बात करता है किसकी, जो मुद्दे हैं, सब्जेक्ट्स हैं उनके डिवीजन की, यानी कि कौन सा सब्जेक्ट, यानी कि कौन सा मुद्दा, कौन सा विषय कौन से पावर के अंडर आता है, क्या सेंट्रल की पावर, सेंटर यानी कि केंद्र की पावर के अंडर आता है, क्या फिर वो स्टेट की पावर के अंडर आता है, या फिर दोनों के ज्यूरिसडिक्शन में आता है। यानी कि जो विषयों का बंटवारा है, जो सब्जेक्ट्स का बंटवारा है, जिन पर कानून बनाए जा सकते हैं, उनके बंटवारे की बात करें तो सेवेंथ शेड्यूल में वो बताया गया है। और जिसके अंदर जो शराब है, जो लिकर है, वो आता है स्टेट लिस्ट, यानी कि जो सेकंड लिस्ट है, सेंट्रल लिस्ट होती है जिसके अंदर कानून बनाने का अधिकार सेंटर के पास होता है। स्टेट लिस्ट जो होती है उसके अंदर किसी भी विषय पर कानून बनाने का अधिकार स्टेट के पास होता है, और जो कंकरेंट लिस्ट होती है उसमें किसी भी विषय पर कानून बनाने का अधिकार केंद्र और राज्य दोनों के पास होता है। तो यहाँ पर जो शराब है वो स्टेट लिस्ट में आती है, यानी यानी कि सेकंड लिस्ट में आती है। इसीलिए आपको देखने को मिलेगा कि हर राज्य जो है शराब पर अपने हिसाब से कानून बनाता है, और कहीं पर शराब बैन है और कहीं पर शराब बैन नहीं है। ठीक है, अब सवाल ये उठता है कि भाई ऐसा होता क्यों है, शराब कहीं पर बैन क्यों नहीं होती है? कुछ राज्य जबकि हालांकि बैन कर देते हैं, लेकिन मैक्सिमम स्टेट आपको देखने को मिलेगा कि शराब को बैन नहीं करते हैं। कारण क्या है? कारण यह है दोस्तों कि शराब जो है हालांकि वो सेहत के लिए और हेल्थ के लिए बहुत खतरनाक है, लेकिन लेकिन शराब जो है किसी भी राज्य को एक रेवेन्यू का सोर्स देती है, उसको राजस्व देती है, यानी कि सरकार के खजाने में जो पैसा आता है वो शराब की बिक्री पर लगने वाले टैक्स से आता है, शराब के प्रोडक्शन पर लगने वाले टैक्स से आता है। तो शराब जो है वो किसी भी राज्य के लिए एक बहुत बड़ा रेवेन्यू सोर्स है और ये बात हकीकत है। हालांकि शराब जो है सेहत के लिए खतरनाक है, लेकिन फिर भी क्योंकि रेवेन्यू उससे काफ़ी आता है इसलिए बहुत सारे स्टेट ये कदम नहीं उठा पाते हैं कि वो शराब को बैन करें। और फिर उसके बाद देखते हैं कि भाई जो बैन है किन किन राज्यों में बैन है। यहाँ पर हम कुछ राज्यों में देखते हैं जो शराब बैन है। तो सबसे पहले देखेंगे, आप जानते हैं ऑलरेडी जो कंट्रोवर्सी चल रही है बिहार में 2016 में जब नीतीश कुमार पावर में आए थे तो उन्होंने वादा किया था, वहां पर एक वुमन का जो मुद्दा चल रहा था, वुमन की जो डिमांड थी, और वहां की महिलाओं से ही उन्होंने वादा किया था कि वो अगर पावर में आते हैं, मुख्यमंत्री बनते हैं, उनकी सरकार अगर पावर में आएगी तो वो शराब को बैन करेगी। और ऐसा इसीलिए उन्होंने 2016 में बिहार में शराब को बैन किया, क्योंकि वहां पे ये एक वुमन का यानी कि महिलाओं का मुद्दा बना हुआ था। उसके अलावा गुजरात में भी शराब जो है उस पर बैन है। कब से? जब से गुजरात बना है 1960 से, तब से शराब गुजरात में बैन है। और नरेंद्र मोदी जी की जो सरकार थी, जब वो मुख्यमंत्री थे वहां पर, कब? 2009 में, तब उन्होंने एक कानून वो लेकर आए थे जिसके अंदर शराब का कारोबार करने वाले जो लोग हैं, अगर किसी की व्यक्ति की मृत्यु होती है अवैध शराब से, तो ऐसे कारोबार करने वाले लोगों को यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कैपिटल पनिशमेंट यानी कि डेथ पेनल्टी तक दी, दी, दी जा सकती है।
उसके अलावा लक्षद्वीप में भी शराब बैन है। क्यों? क्योंकि लक्षद्वीप में आप देखेंगे कि मुस्लिम आबादी काफ़ी काफ़ी ज़्यादा है और इस वजह से उनका जो कल्चरल उनका जो कल्चरल वैल्यूज़ हैं उसको ध्यान में रखते हुए यहाँ पर शराब आपको लक्षद्वीप में भी बैन दिखेगी। इसके साथ ही मिजोरम में भी शराब बैन है 2019 से। हालांकि 2015 तक भी शराब जो है 18 सालों से मिजोरम में बैन रही है, लेकिन उसके बाद 2019 में फिर से शराब जो है मिजोरम के अंदर बैन कर दी गई थी। उसके अलावा नागालैंड के अंदर भी दोस्तों, नागालैंड के अंदर भी शराब जो है वो बैन है और 1989 से नागालैंड में भी कल्चरल और मॉरल वैल्यूज़ को ध्यान में रखते हुए शराब पर पाबंदी लगाई हुई है। और कुछ राज्य ऐसे हैं जैसे कि कर्नाटका हो गया, महाराष्ट्र हो गया, मणिपुर हो गया, यहाँ पर आपको कुछ डिस्ट्रिक्ट जो है इन राज्यों के वहां पर शराब का कारोबार आपको जो है वो बैन दिखेगा। तो शराब जो है इन राज्यों में पूरी तरह से बैन नहीं है, पूरी तरह से प्रोहिबिटेड नहीं है, कुछ जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं वहां पर वो बैन है, यानी कि पार्शियल बैन जो है कर्नाटका, महाराष्ट्र और मणिपुर में आपको शराब के ऊपर पार्शियल बैन दिखेगा, फुल बैन आपको नहीं देखने को मिलेगा। ठीक है, चलिए उसके बाद हम देखते हैं कि भाई समस्याएं होती क्या हैं आखिर। जो शराब अगर बैन कर देते हैं तो फिर बैन लगने के बाद आखिर समस्याएं क्या होती हैं। एक समस्या तो हमने जो देखी है कौन सी, बिहार के अंदर, बिहार का एक एग्जाम्पल है, बिहार की केस स्टडी जो है उसी का एक, एक एग्जाम्पल है कि जैसे ही शराब बैन होगी तो क्या होगा, लीगल शराब अगर बैन होगी जो फैक्ट्रीज में बनती है, सेफ तरीके से बनती है, अगर वो बैन होगी तो फिर क्या होता है, अंडरग्राउंड इकोनॉमी पनपने लग जाती है और फिर लोग सरकार की नज़रों से बचकर सरकार की नज़रों से बचकर शराब बनाने लग जाते हैं जो कि अवैध शराब के रूप में मार्केट में बिकती है, जिस पर सरकार को कोई टैक्स भी नहीं मिलता है। ठीक है, जिस पर सरकार को कोई टैक्स भी नहीं मिलता है। और बिहार का केस अगर देखें, शराब बैन होने के बाद वहां पर सब्सटेंस अब्यूज यानी कि जो ड्रग्स जैसे नशे हैं वो बढ़ने लग गए। जैसे कि दूसरा नुकसान ये है कि अगर शराब बैन हो जाएगी तो लोग जो हैं बाकी जो दूसरे प्रकार के नशे हैं उसकी तरफ लोग बढ़ने लग जाते हैं, जैसे कि सब्सटेंस अब्यूज यानी कि जो ड्रग है उसको लोग लेने लग जाते हैं। और शराब को आप बैन कर देंगे लेकिन फिर क्या होगा, लोग उसको इलीगल तरीके से बनाने लग जाएंगे या फिर जो शराब है उसकी ब्लैक मार्केटिंग होने लग जाएगी। सेफ शराब जो है बोतलों में जो बिकती है, फैक्ट्रीज में बनती है सेफ तरीके से, उनकी ब्लैक मार्केटिंग होने लग जाती है और अवैध तरीके से भी शराब बनने लग जाती है। तो आपने अगर उसको बैन भी कर दिया तो उसको सर्कुलेशन से, इकोनॉमी से निकालना बहुत मुश्किल हो जाता है। इसके अलावा ऑर्गेनाइज्ड क्राइम पनपने लग जाता है, जैसे कि अवैध शराब का जो बिजनेस है वो बनने लग जाता है और ऐसे में क्या होता है, उस पर सरकार को टैक्स भी नहीं मिलता और साथ ही में क्योंकि उसको चलाने के लिए आपको इलीगल एक्टिविटीज़ करनी होंगी, सरकार की नज़रों से बचना होगा, कुछ ऐसे इलीगल नेक्सस बनाने होंगे, तो ये एक ऑर्गेनाइज्ड क्राइम का नेटवर्क बन जाता है। इसलिए ऑर्गेनाइज्ड क्राइम आपको देखने को मिलेगा, शराब जहां पर बैन होती है ऑर्गेनाइज्ड क्राइम वहां पर देखने को मिलता है।
और साथ ही में एक बहुत बड़ा नुकसान ये है दोस्तों, जहां पर भी शराब बैन होती है, फिर उसके बाद जो इलीगल शराब है, जो अवैध शराब है, जैसे कि हूच ट्रेजेडी जो हमने बिहार की देखी है, वो बनने लग जाती है। और ऐसे में क्या होता है, जो हूच बनती है, जो अवैध शराब बनती है, अनसेफ तरीके से बनती है और उसको पीने से लोगों की मृत्यु हो जाती है। और ऐसी जो समस्याएं हैं ज़्यादातर आपको देखने को मिलेगा, ऐसी प्रॉब्लम्स का शिकार कौन बनता है, जो सबसे गरीब तबके के लोग होते हैं उस राज्य के, उस जगह के, जो लेबर क्लास होती है, जो सबसे गरीब लोग होते हैं, जो ब्लैक मार्केटिंग में बिकने वाली महंगी शराब जो होती है, जो सेफ तरीके से बनी होती है, उसको नहीं पी पाते हैं, उसको नहीं खरीद पाते हैं, तो वो सस्ते में बिकने वाली अनसेफ जो अवैध शराब जो बनती है छोटे मोटे घरों में, छोटी मोटी फैक्ट्रीज में, उनको कंज्यूम करते हैं और उनसे उनकी मृत्यु हो जाती है। भाई जिसके पास पैसा है, जिसके पास अगर जो फाइनेंशियली वेल ऑफ है, वो तो बैन लगने के बाद भी क्या कर सकता है, वो सेफ जो शराब है भले ही उसको महंगी मिलेगी, अगर हज़ार रुपये की है, तीन हज़ार रुपये की भी पड़ेगी तो वो खरीद सकता है। लेकिन जिसके पास पैसे नहीं है वो अवैध शराब और अनसेफ शराब को ही कंज्यूम करने लग जाता है। इसके अलावा जो बैन करने का फ़ायदा भी यहाँ पर देखते हैं, तो फ़ायदा बैन करने का ये है कि जो वुमेन का मुद्दा है, जैसे कि बिहार का हमने देखा कि वुमेन्स के जो राइट हैं उसको यहाँ पर थोड़ा सा उनको प्रोटेक्शन मिलती है। कैसे कि जो डोमेस्टिक वायलेंस के केसेस हैं उनमें गिरावट देखने को मिलती है, जहां पर भी शराब पर पाबंदी लगती है, जहां पर भी शराब बैन होती है, वहां पर डोमेस्टिक वायलेंस जैसी चीज़ें जो हैं वो देखने को कम मिलती हैं। इसकी एक स्टडी है, जैसे कि सेक्सुअल वायलेंस रिसर्च इनिशिएटिव जो है उसने एक स्टडी की है जो ये बताता है कि भाई बिहार में जब शराब बैन हुई 2016 के बाद, तो उसके बाद बिहार के अंदर जो वुमेन के अगेंस्ट जो वायलेंस होता था, जैसे कि डोमेस्टिक वायलेंस, उसकी दर में भी, यानी कि उसकी जो रेट है उसमें भी गिरावट देखने को मिली। साथ ही में जो एब्सोल्यूट नंबर्स थे वायलेंस के, वो भी केसेस जो हैं वो भी कम होते हुए नजर आते हैं। तो बिहार जो है उसके अंदर अगर आप देखेंगे शराब बैन होने के नुकसान भी बहुत सारे हैं और एक दो पॉजिटिव चीज़ें भी हैं जिसको हमें उनको भी ध्यान में रखना होगा। और दोस्तों यही चीज़ें होती हैं, यही फैक्टर्स होते हैं जो हमें याद रखने होते हैं अगर हम एग्जाम में आंसर लिख रहे हैं या फिर जब जब आप सर्विस में जाएंगे तो आपको ध्यान रखना होगा। पॉलिसी मेकिंग में पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों ही चीज़ें देखनी होंगी, जैसे कि रेवेन्यू आता है, वायलेंस कम होता है, ये सारे पॉजिटिव है, लेकिन हेल्थ पर नुकसान होता है, उसके अलावा इलीगल एक्टिविटीज़ होने लग जाती हैं, ये नुकसान है, इनको ध्यान में रखेंगे। और बहुत ही सिंपल क्वेश्चन का यहाँ पर जवाब देंगे कि भाई जो शराब बनती है उसका जो मेन कंपोनेंट होता है वो क्या होता है। शराब के अंदर मेन कंपोनेंट क्या होता है, जो अल्कोहल होता है, जो लिकर होता है पीने वाला, जिसको पीते हैं, उसके मेन कंपोनेंट क्या होता है, तो उसका सही जवाब है एथेनॉल जो है उसका मेन कंपोनेंट होता है। एथेनॉल और वाटर जो है मेन कंपोनेंट होता है किसी भी शराब का। तो ये था दोस्तों सेशन। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और अगर आपको मुझसे डायरेक्ट कनेक्ट करना है तो इंस्टाग्राम पर आप मुझे फॉलो कर सकते हैं, साथ ही में टेलीग्राम पर जुड़ सकते हैं और मेल भी कर सकते हैं। तब तक पढ़ते रहेंगे, अपना ख्याल रखेंगे। जय हिंद दोस्तों।